तो हाई गाई वेलकॉम बैक टू मैं चैनल चैन्दन हालदार फूट ब्लॉगिंग में आपका स्वागत है तो आज बनाएंगे फिस्का रस्टा एक तुम बढ़िया थरीके से बंगाली स्टाइल में जबरदस तरीके से सबसे पहले न मैंने मार्केट से इसे रू बोलते हैं जबरदस तरीके से दोनों साइट से बराब्भर फिश को मैंने फ्राइ कर लिया देख सकते हो कि तरीके से भाइनली मेरा फिश राइओं पर तयार हो चुका है बस अकड़ाई में वेजिटेबल जालने के तयार यह जारू हो चुकी है तो मैंने कड़ाई में सबसे पहले सरसो का तेल डाला है तेल को मैंने अच्छे से गरम कर लिया था कड़ाई को सुरी उसके बाद मैंने जितने भी वेज़िटेबल से आलू टमाटर और माटर मैंने इस सारे चीज को मैंने काटके दोधा के बड़िया तरीके से साफ कर लिया तो उसके बाद मैंने कड़ाई में जी रहा है और खड़े मचसाले और तेश बत्ता बड़ी तरयके से डालके इसके आदा मैंने जो वेजिटरिबल काटे थे वो बड़ी तरह बीक H उसके बाद मैंने जीरा पावडर डाल दिया उसके बाद लाल मिर्च पावडर अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बढ़िया तरीके से तब उल्टा पल्टा के चारो साइट से मसाले को लपेट देंगे पूरा वेजीटिबल्स के साथ जबरदस तो हमारी वाइफ ने जिल बोटे में प्याज लसन अद्रक को बढ़िया तरीके से पीस लिया था अब पता है ना पीसने का मज़ा कुछ आला गाता है तेस्ट को जब का आता है अब इस टेस्ट का कोई जवाब नहीं है ला जवाब टेस्ट है सबसे पहले ना अद्रक को सामने बिन विने के तु सिसंट पार है उसके बाद रखता है न तौ बहुत बुलरा लगता है पता नहीं आपका कैसे लगता होगा है उसके बहुत ज asks ऑले टरीक़ MAY पीछा था उसके बाद इड कर लेंगे सबस्टी में बड़ी तरीके से इसे अच्छे से मिला लेंगे बड़ी थैड क्यों किया कि इन्सान सबसे पहले तेल बीड़ कर जालता यह जिए घरलीक पेस्ट करता है तो मैंने लाता है यह चक्र यह बड़ी तरीके से में लिए हैं बढ़ी है तरीका से फिराई करें अगए पीछे ऊपर नीचे तरह से विराज करूंगा उसके बाद मैंत न पानी चुरूंदंट चुरौण कर दिया इसमें फोलब सा हम देख सकते हो खड़े मसाले उपर तैर रहे हैं पढ़िया तरीके से और यह खुश हो आता है ना इस मौकी वाला और यह चूले में वकर बनता ना तो शर्च में बता और और ज्यादा ठेस्ट आता इसका यह तो देख लिजए हमारा ना बढ़िए तरीख से पानी बॉयल उच्छों हे तो पर हमने मचली का सिर और हमने मचली पूच बढ़िया तरीक से डालके हम इसे ढग देंके ना हो तो कम से कम पास मिनट तक मैंने तुम्हें से पांडिया है हम इसे पास मिनटे ढखके उसके बाद दुबारा निकाल लिया हमने तो देखने बागे के जितने फिश्ट है न वह सब इसमें हम एड़ कर लेंगे अब आइप ना बगल से बच्चे को दूद पला रही है तो उसका वाज आ रहा है क्या करूं तो बढ़िया तरीक से ना देखें फिश के उपर से तरी-तरी डाल देंगे उपर से तो लगीला-गीला हो जाए न तो बढ़िया हो जाएगा अब अराम से हमें तो ठक देंगे बढ़िया तरीक से उसके बान बजारोय होगी है गरम साली की बारी अब घरम अब बढ़िया तरीक से पीसलेंगे मतलत अब गरमसाले में क्या यूसे करेंगे दिखा देता हूं आपको क्या-क्या-क्या यूसेff और यूज़ future को फिर दाल चीनी चोटी यह काली में ज़िए नालेंगे नहीं तुरा लॉंग गरम मसाला पीसा था था ना अब इसमें हम एट कर देंगे जब अर्तस तरीके से एट कर देंगे गरम मसाला डालने के बात में न जो खुश्वू आती है भाई मदा आदाता है खुश्वू महीं और सब्सक्राइब गढ़ा पन आ जाता है तो फाइनली देख लीजिए हमारा यह फिश्ट ना एक्तम तयार हो चुका है तो कैसी वीडियो अपको कैसा लगा